नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बीते दिन बिहार बीजेपी के प्रभारी विनोद तावड़े पटना पहुंचे थे और पटना पहुंचते ही उन्होंने समीक्षा बैठक भी बुला ली थी। देखिए, हमने आपको बताया था कि बैठक के दौरान क्या कुछ हुआ है और आपको बता दें कि बैठक से निकलते ही तमाम नेताओं ने बहुत कुछ बता दिया है। आपको बता दें कि अब इन नेताओं को एक महीने का समय भी दिया गया है, टास्क भी दे दिया गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि भला इन्हें कौन सा टास्क दिया गया है और एक महीने का वक्त इन्हें क्यों दिया गया है। तो आज हम इसी मुद्दे पर खरी खरी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी, आपको भी।
जी रवि जी, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि बीते दिन जो समीक्षा बैठक हुई है, क्या कुछ निकल के आ रहा है, अंदर में बंद कमरे में किन किन मुद्दों पर बातचीत हुई है, क्या कुछ हुआ है, अंदर की खबर क्या है रवि जी?
देखिए, भाजपा के जो बिहार मामले के प्रभारी Vinod Tawde की यह एक तरह से कही जाए तो सीधी और सरल भाषा में उनकी पाठशाला थी वो।
हम्म हम्म उनकी पाठशाला थी जी।
बिल्कुल, उनकी पाठशाला उनकी पाठशाला में विद्यार्थी कौन थे? दोनों उप मुख्यमंत्री।
हम्म।
तमाम नीतीश कैबिनेट में जो भारतीय जनता पार्टी कोटे से मंत्री हैं, वह लोग तमाम वही विद्यार्थी थे बैठे हुए।
जी।
और विनोद तावड़े की वह पाठशाला थी, विनोद तावड़े ही उसके सब कुछ ले रहे थे और फीडबैक ले रहे थे कि क्या आपने किया और क्या आपको एक महीने में करना है।
हम्म। जी।
जनता से जैसे उन्होंने जो बताया, जो टास्क दिया कि वन टू थ्री करके कैसे कैसे करना है, उसमें यही है कि जनता से जुड़ा हुआ मामला पहले आप और उसके बाद कार्यकर्ता, जनता और फिर कार्यकर्ता, ये दो चीज और संगठन और सरकार दोनों को साथ में लेकर के चलना है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म। हम्म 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 हम्म।
ऐसा नहीं कि संगठन को लिया।
हम्म। खबर क्या कुछ निकल के आई?
खबर ये निकल करके आई कि एक सप्ताह आप आ, आपको जिले में सब मंत्री को रहना है और जिले में रह करके जो मिशन मोड में काम करना है, मिशन मोड, मिशन मोड में अब देखिए जैसे रोजगार और सरकारी नौकरी की जहां तक बात है तो वो रोजगार और सरकारी नौकरी को लेकर के जितनी सरकार जो है सो नीतीश कुमार की सरकार कह लीजिए, एनडीए की सरकार, वह जितना एक्शन मोड में है तो वही दिखाई पड़ रही है कि वह उसको उसी का टाइम फ्रेम कर दिया गया है कि आपको तीन महीने में, एक महीने में, फिर एक महीने में ये लोग बैठेंगे, फिर ये रिव्यू होगी।
हम्म हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। यानी कि आप ये बता रहे हैं रवि जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा अपने व्यूअर्स को कि एक महीने का समय दे दिया गया है और सिर्फ एक महीने का समय ही नहीं दिया गया है बल्कि टास्क भी दे दिया गया है। क्या टास्क है और हम आपसे जानना चाहेंगे, सीधा सवाल होगा कि एक महीने का समय किस बात के लिए ये समय दिया गया है?
देखिए, एक तो नौकरी रोजगार की तो बात है ही है समरीन, लेकिन आपको हर मंत्री को कहा गया है कि आप जिले में जाइए और वहीं प्रवास करिए सप्ताह में एक दिन।
जी। हाँ। अच्छा।
सप्ताह में एक दिन आप जिले में जाइए और रहिए और लोगों से फीडबैक लीजिए और कौन सा काम नहीं हो रहा और किस काम।
हम्म।
और देखिए ये जो चुनाव परिणाम नतीजे आए उसके बाद से ही देखिए बहुत बड़ा ये चेंज परिवर्तन दिखाई पड़ रहा है और ये लगातार फीडबैक लिया जा रहा है।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
और नीतीश कुमार का देखिए सात निश्चय पार्ट टू का यह कार्यक्रम है।
बिल्कुल बिल्कुल।
यह सात निश्चय पार्ट टू में यह जो सरकार थी 2020 से 2025 की सरकार है, तो यह सात निश्चय पार्ट टू उसी का है, तो उसी में यह नौकरी देने की बात है और उसी में 10 लाख सरकारी नौकरी और रोजगार की बात है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल जी। हम्म।
तो उसको हम टाइम फ्रेम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि विनोद तावड़े ने स्पष्ट कहा है कि इसको टाइम फ्रेम करके इसको जितना जल्दी हर विभाग में जो जो विभाग के जितने मंत्री हैं वो उनको एक्सपराइट करना है और उसको त्वरित ढंग से करना है और तभी कार्यकर और कहीं ऐसा नहीं हो कि कार्यकर्ता पीछे छूट जाए, लोग पीछे छूट जाएं, तो दोनों का कोऑर्डिनेशन कार्यकर्ता और आम आवाम को एक साथ लेकर के कोऑर्डिनेट करके चलना है, यही सबसे बड़ी बात दिखाई पड़ी है अब तक।
हम्म हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। देखिए, आपने एक बड़ी बात कह दी, आपने ये कहा कि ये विनोद तावड़े की पाठशाला थी और इस पाठशाला में स्टूडेंट कौन-कौन थे वो भी आपने बताया। तो हम आपसे जानना चाहेंगे रवि जी कि इस पाठशाला में किसी की क्लास भी लगी है क्या?
बिल्कुल।
क्या तावड़े ने पटना आते ही किसी की क्लास भी लगाई है?
देखिए सब ये अब पाठशाला लगी है तो उसमें तो क्लास नहीं लगने की सवाल ही सवाल ही नहीं है।
जी। अच्छा, क्लास नहीं लगने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, यानी कि क्लास लगी है।
बिल्कुल बिल्कुल क्लास लगी है और अच्छी खासी क्लास लगी है।
जी।
उस अब जो अब देखिए किस किस की अब आ, बोलने से सब लोग समझ रहा है किसकी क्लास लगी, कहाँ लगी और कैसे लगी और किन किन मुद्दों पर लगी क्लास, यह सब लोग को, को समझ में है।
किसकी? किस किस की, या फिर हम पूछें कि किस किस की क्लास लग गई? जी जी जी। हम्म। हम्म क्यों हार गए पांच सीटें?
हाँ, पांच
कैसे चली गई पांच सीटें? किसने किया भीतरघात? अच्छा रवि जी, एक और सवाल है, एक और सवाल है कि पॉलिटिकल कॉरिडोर्स में चर्चा एक और हो रही है। कहा जा रहा है कि वहां पर शिकायत भी हुई थी पाठशाला में, कहा जा रहा है कि कई लोगों ने खुलकर कह दिया है कि भीतरघात हुआ है, विश्वासघात हुआ है, अपनों ने धोखा दे दिया है। क्या कुछ इस तरह की भी बातें हुई हैं?
निश्चित रूप से यह बात हुई है और यह यह बात माने हल्के ढंग से नहीं हुई है, हर कॉर्नर से माने जो यह बात मीटिंग में समीक्षा बैठक के दौरान उठी है, हर कॉर्नर से निश्चित रूप से।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, हर कॉर्नर से उठी है।
तो यह इस बात को समझा जा सकता है कि उस बैठक में दो महामंत्री भी थे जो कि स्वयं इस बार के लोकसभा में प्रत्याशी थे और वह भी चुनाव हार गए भारतीय जनता पार्टी से।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 जी।
तीन तो नहीं रहे, उस नहीं थे बैठक में क्योंकि वह लोग महामंत्री नहीं है, लेकिन जो महामंत्री हैं प्रदेश कमेटी में वह दोनों ही लोग हम बात कर रहे हैं मिथिलेश तिवारी की जो बक्सर से लड़े और शिवेश राम जो सासाराम सुरक्षित से लड़े, ये दोनों महामंत्री हैं और ये दोनों महामंत्री मीटिंग में मौजूद थे।
हम्म हम्म। बिल्कुल जी। हम्म। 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 जी जी जी। हम्म।
हम तो कहेंगे कि मीटिंग में फोटो तस्वीर आपके पास है, उसको आप दिखला भी सकती हैं व्यूवर्स को।
बिल्कुल है, जी जी। बिल्कुल बिल्कुल, वो तस्वीरें भी आपने व्यूअर्स को दिखाएंगे।
बी जी, तो वो वो लोग थे बैठे हुए और वो जब बैठक में थे तो यह बात चर्चा में अब वह स्वाभाविक तौर पर जब बैठक में हो रही है, एक एक बिंदु बिंदुवार जब बातचीत हो रही है कि हमको क्या करना है, एक महीने में क्या करना है, मंत्री को क्या करना है, मंत्री की क्या जिम्मेवारी है, आपको कैसे उसको सॉर्ट आउट करना है, लोगों को इधर उधर, क्योंकि फिर 25 में विधानसभा का चुनाव है, तो इस लिहाज से आपको देखने और समझने वाली बात है कि कैसे आप उसको जोड़ पाइएगा, कैसे करिएगा।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और इससे पहले देखिए, इसी बात में एक और बात हम जोड़ते हुए कहना चाह रहे हैं सबने, पार्टी के शीर्ष नेतृत्व, पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है, टॉप लीडर है, जो आला कमान जिसको जिसको हम लोग बोलते हैं दूसरे लहजे में, तो वो आला कमान और टॉप लीडरशिप ने यहाँ से रिपोर्ट भी मंगवाई है।
बिल्कुल बिल्कुल, जी जी जी। हम्म। आला कमान, जी। हम्म हम्म। जी। अच्छा, आप कह रहे हैं कि बीजेपी आला कमान ने यहाँ से रिपोर्ट मंगवाई है, किस चीज की रिपोर्ट?
जी जी, और वह रिपोर्ट हमसे, आपसे, इनसे, उनसे नहीं मंगवाई है।
जी जी जी।
वह रिपोर्ट जो एक सरकार का जो एक तंत्र होता है, उस तंत्र से ही मांगा गया,
जी। सरकार के एक तंत्र से रिपोर्ट मांगी।
तंत्र से ही, सरकार सरकार के एक जो तंत्र होता है उस तंत्र से ही रिपोर्ट लिया गया है।
जी। बिल्कुल। जी।
हमसे, आपसे, इनसे, उनसे, मीडिया उनसे, कि ये
किस चीज की रिपोर्ट है ये और किससे मांगी गई है रिपोर्ट?
ये यह रिपोर्ट है कि पार्टी क्या, क्या में क्या कुछ हो रहा है।
जी। हम्म।
यह लोकसभा चुनाव का परिणाम, यह जो पार्ट जो दिखाई पड़ा, उसके बाद से जो पार्टी के अंदर, पार्टी के बाहर, अगल बगल, लेफ्ट राइट जो चीज होता है, वह वह भी कहीं ना कहीं ठीक ठाक नहीं नेतृत्व को दिखाई पड़ रही है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उसी लिहाज से उस पर एक तंत्र से रिपोर्ट मांगा गया है।
एक तंत्र से रिपोर्ट मंगवाई है बीजेपी की आला कमान ने, बड़ी बात आप कह रहे हैं रवि जी।
आला कमान, बिल्कुल, और वो छोटा मोटा आला कमान नहीं है, उस आला कमान के पास जल्दी वही जब चाहेंगे तभी आपसे संपर्क होगा, आप चाहिएगा तो उनसे संपर्क नहीं हो सकेगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल जी। हम्म।
यह बात भी है, इतनी बात समझ लीजिए।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो वह बड़ी बात एक दिखाई पड़ रही है जो कि कुछ न कुछ हमारी बात को आप इत्तेफाक रखिए न रखिए, लेकिन कुछ न कुछ होता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म। हम्म। कुछ ना कुछ होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अच्छा, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे, बीते दिन भी हमने इस बात पर चर्चा की थी, कहा जा रहा है कि बीजेपी में नीतीश कुमार को लेकर दो फाड़ हो गया है। ठीक है, लगातार हम बयान भी देख रहे हैं, संजय पासवान का बयान भी आपने सुना होगा, अश्विनी चौबे का भी बयान आपने सुना होगा। क्या आपको वाकई में लगता है कि दो फाड़ हो गया है? और हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि क्या समीक्षा बैठक में जिक्र नीतीश कुमार का भी आया था रवि जी?
देखिए, नीतीश कुमार को लेकर के समीक्षा बैठक में ऐसी कोई बात नहीं है।
जी।
जो वो तो नीतीश कुमार तो निश्चित रूप से एक बड़ा चेहरा, और जो 2024 का जो परिणाम निकल करके आया है उसमें कहीं ना कहीं नीतीश कुमार की तो हम लोग जो बार बार कहते रहे सम, समरीन, कई लोगों ने हम लोगों को ट्रोल भी किया।
हम्म। हम्म।
हम लोग क्या कहते थे कि नीतीश कुमार की चमक और धमक बरकरार है, तो यह बिल्कुल यह दिखाई भी पड़ा, इस इस पर मुहर सब लोगों ने लगाया, जनता ने भी लगाया।
बिल्कुल जी। हम्म। बरकरार है और बरकरार रहेगी और यही दिख गया। जी। हम्म हम्म।
तो अब इसमें कहने की बात नहीं। और कहीं भी देखिए भारतीय जनता पार्टी भी इस बात को बाखूबी समझ रही है।
हम्म।
तो ये और देखिए अब रही बात जो संजय पासवान कह रहे हैं, जिस तरह से अश्विनी चौबे कह रहे हैं, तो हर पार्टी चाहता है, हर पार्टी की इच्छा होती है कि हम जो है सो अपने बलबूते आगे बढ़े, लेकिन minus Nitish Kumar ये not possible.
हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। Not possible, not possible जी।
यह बात भी तो है ही है, इस चीज को लोग अंदर खाने में एक्सेप्ट किए हुए हैं।
जी। जी।
और किसी भी परिस्थिति में, किसी भी हालात में, या तो कहा भी जा चुका है कि 2025 में फिर नीतीश कुमार के चेहरे पर भी वो
हम्म हम्म। लेकिन फिर बिल्कुल बिल्कुल फिर अश्विनी चौबे ने क्या कुछ कहा है ये भी हमने देखा है, यानी कि क्या बीजेपी में दो फाड़ हो गया है?
नहीं नहीं, दो फाड़ की बात नहीं है।
जी।
यह अश्विनी चौबे और संजय पासवान का अपना विचार हो सकता है कि यह बात जैसे वो कह रहे हैं कि नीतीश कुमार के बिना जो है सो संजय पासवान के भारतीय जनता पार्टी के जीरो पर बात, वह उन, उनकी उनकी विचार है, उनका विचार है संजय पासवान इंडिविजुअल विचार है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जीरो पर आउट हो जाती। जी। हम्म। यानी कि वो इंडिविजुअल ओपिनियन है। जी।
अच्छा, अश्विनी चौबे, अश्विनी चौबे कौन नहीं चाहता है कि अपने पार्टी का हमारा नेता, हमारे नेता के माने बड़ा हो, हमारे पार्टी का नेता हो, या तो कोई कोई हाँ उनका भी इंडिविजुअल विचार है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। यानी कि ये उनका इंडिविजुअल ओपिनियन।
इस पे कहीं कोई दो फाड़ और तीन फाड़ की बात नहीं, नहीं कोई टेंशन नहीं, को, कोई टेंशन नहीं।
जी जी। यानी कि नीतीश कुमार को लेकर कोई टेंशन नहीं है बीजेपी के भीतर?
नीतीश कुमार तो सर्वमान्य नेता है और, और उनका एक्सेप्टेंस भी है।
जी। हम्म।
इस बात को कोई माने नहीं माने वह तो अलग विषय है, लेकिन ये नीतीश कुमार का एक्सेप्टेंस है और उन्होंने समय समय पर इसको प्रूफ करके दिखाया है।
बिल्कुल। हम्म। प्रूफ करके दिखाया है। जी।
जनता उनके साथ में खड़ी है, इसको भी प्रूफ करके लोग दिखा माने बात बात तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। कहीं कोई दिक्कत नहीं। एक आखिरी सवाल है मेरा रवि जी आपसे, आपने देखा है कि नीतीश कुमार आज दिल्ली रवाना हो चुके हैं, दिल्ली में जेडीयू की बड़ी मीटिंग है, बड़ी बैठक है, क्या लगता है आपको क्या कुछ होने जा रहा है दिल्ली में? क्या नीतीश कुमार एक बार फिर से सबको चौंका तो नहीं देंगे? क्या कोई बड़ा ऐलान तो नहीं होने जा रहा है?
नहीं देखिए, दिल्ली में कोई, देखिए ये राष्ट्रीय परिषद की बैठक नहीं, ये क्या है, ये जेडीयू के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है, यही है ना।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो ये जब राष्ट्रीय परिषद की बैठक होती है तब राष्ट्रीय कार्यकारिणी होती, तब कुछ समझ में आता है, झोल झाल होगा।
हम्म।
लेकिन जब एक ही, अब इसमें तो कोई बड़ा मेजर डिसीजन, हाँ यह हो सकता है कि नीतीश कुमार का, की पार्टी जदयू का तो इस अभी जो तीसरा काल बना है, बने हैं नरेंद्र मोदी, तो ये थर्ड टेन्योर में तो और इनका तो तो
जी। हम्म। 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 बिल्कुल चमक धमक जी हमने बताया भी।
चमक धमक बढ़ा है। हाँ, तो ऐसे परिस्थिति में दिल्ली में यह उनतीस तारीख को कल जो बैठक नहीं, कोई बड़ा ऐलान नहीं है, नहीं कोई चौंकाने वाली बात नहीं है।
हम्म। यानी कि कोई बड़ा ऐलान नहीं, चौंकाने नहीं जा रहे नीतीश कुमार। जी।
ये हम जो बताया कि कार्यकारी अध्यक्ष हो सकता है, एक जो है सो संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के हट जाने के बाद, हटने के बाद से यह पद लंबे समय से रिक्त रहा है।
हम्म। इसको लेकर जाने के बाद। हम्म।
तो एक तो यह समझ में आ रही है बात कि इस पर फैसला, इस पर निर्णय कुछ माने होगी।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद एक प्रधान, एक कार्यकारी अध्यक्ष, क्योंकि नीतीश कुमार अध्यक्ष है, मुख्यमंत्री है, तो ये दोहरी जिम्मेवारी, तो परेशानी बढ़ती है ऐसे में।
एक कार्यकारी अध्यक्ष। जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और वो कार्यकारी अध्यक्ष बनाएंगे तो वह कार्यकारी अध्यक्ष की फुल फ्लेजेड जिम्मेवारी रहेगी और सामने 2025 है, इस लिहाज से कार्यकारी अध्यक्ष हो, माने लगता है कि यह कार्यकारी अध्यक्ष बना करके एक बड़ी जिम्मेवारी दी जाएगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल जी।
तो ये एक समझ में आ रहा। फिर प्रधान महासचिव, प्रधान महासचिव का मतलब फिर पार्टी का फंक्शनिंग वो प्रधान महासचिव के तहत ही होता है।
हम्म।
तो ऐसे में निश्चित रूप से प्रधान महासचिव, आपको कार्यकारी अध्यक्ष और संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष, ये एक तीन चार हमको लगता है कि इस तरह से कुछ न कुछ वहां ऐलान हो सकता जी बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म। जी। हम्म। ऐलान होगा, इन चीजों को लेकर वहां पर ऐलान हो सकता है। तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।